बल्लबकर में हाल ही में शुरू हुई नवनिर्मित खंड स्तरी सची वाले का आज परिवयाइन मंत्री मूलचन शर्मा ने पहुंच कर ओचक निरिक्षन किया और सभी विविस्थाओं का जायसा लिया और जानकारी हासिल की कि अब तक कितनी भी भागों के दफ्तर यहां शिफ्ट हो चुकी हैं और उनकी किस तरह से कारे परनाली चल रही है इस मौके पर उनके साथ SDM समीत तमाम अधिकारी मौजूद रही आपको बता दी कि एक महीने पहले हर्याने के मुख्यमंत्री मनोहुरलाल खटर नी खंडस्तर ये शुभारम किया था मंत्री के मताबिक निरिक्षन में कोई भी खामी अभी तक नहीं पाई गई है बलकि सभी कारे सुचारू रूप से चल रही हैं ओचक निरिक्षन के दोरान पत्रकारों से बाचीत करते हुई परिवैन मंत्री मूल्चंद शर्माने का कि बल्लबकर में मीनी लगू सचीवाले का एक महीने पहले मुख्यमंत्री ने शुभारम किया था और आज मैं अचानक इसका ओचक निरिक्षन करनी के लिए यहां पहुँचा हूँ ताकि पता लगाया जा सकी कि अभी तक यहां पर कितने विभागों के आफिस स्थापित हो चुकी हैं या नहीं और सरकारी विभागों का का आज कैसा चल रहा है उन्होंने बताया कि ओचक विभागों की शिफ्टिंग होना यहां बाकी है जो जल्द ही यहां शिफ्ट हो जाएंगे और जन्ता को एक चत के नीचे सब ही विभाग के अधिकारी मिलेंगे सारी जानकारी उटा लएंगे क्या वैस्ता है वैक्तने की है कहां दूसरी वैस्ता है इसलिए कि आज मैंने यहां किया है और सभी मिनिसेक्टिक चट के नीचे सब एदिकारी काम करेंगा और इसको सुनने बढ़ी है रूप से इसको चलाने कहा है कुछ समश्या निप्ताई गोतलब है कि बलबगड में हाल ही में शुरू हुए नव निर्मित खंड स्तरिय सचीवाले का आज परिवहन मंत्री मूल चंच शर्मा ने पहुंच कर ओचक निरिक्षण किया और सभी विवस्ताओं का जाइजा लिया और जानकारी हासिल की कि अब तक कितने भी भागों के दफ्तरियां शिफ्ट हो चुकी हैं और उनकी किस तरह से कारे पढ़नाली चल रही है इस मौके पर उनके साथ SDM समीत तमाम अधिकारी मौजूद रहे आपको बता दी कि एक मेना पहले ही हर्याना के मुख्यमंत्री मनोला लखटर ने खंड स्तरिय शुभारम किया था मंत्री के मताबिक नेरिक्षण में कोई भी खामी अभी तक नहीं पाई गई है बलकि सभी कारे सुचारू रूप से चल रही है पंचब के सिटीवी के लिए फरिदाबाद से सुधीर शर्मा की रिपॉर्ट